नमस्कार नेशनल फिर में आपका स्वागत है मैं हूं कुमार और देखिए चाइना ने एक बार फिर से पोरी दुनिया के लिए खत्रा पैदा कर दिया है पेचले कुस दिनों में चाइना के कैई रोकेट एक्सप्रोड हुए हैं लेकिन वो एक्सप्रोड हुए थे अर्थ पर ही या फिर लोंच करने के थोड़ी देर बाद ही लेकिन इस बार चाइना का एक रोकेट एक्सप्रोड हो गया है स्पेस में जाकर और इस चाइनीज रोक स्पेस कमांड डेबी एक स्टेटमेंट जारी किया है और इस में लिखा है यूएस स्पेस कमांड कैन कन्फर्म दब्रेक अफ चाइनीज लोंग मार्च 6 रोकेट जिसे लोंच किया गया था 6 अगस 2024 को और इस रोकेट के तूटने से इस स्पेस में लगबग 300 पीसेज ओफ ट् चाइनीज रोकेट के एकस्प्लोड होने से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को भी खत्रा हो गया है देखे क्या है एडलाइन लिखिए है एस में लिखा है सुनीता विल्यंज एंड फेलो एस्टोनोट्स एट रिस्क फ्रूम दे चाइनिज रोकेट एक्स्प्लोजन डेबरी देखे चाइना एलन मस्क के स्टार लिंग की तरह अपना खुद का एक स्पेस कॉंस्टिलेशन बनाना चाता है सेटलाइट का इसको चाइना में G60 स्टार लिंग भी का जाता है और इसके अंडर चाइना का प्लान है के वो लगबग 14,000 सेटलाइट का एक कॉंस्टिलेशन बनाएगा और इसके लिए 2024 में लगबग 108 सेटलाइट छोड़े जाने है और इसके लिए चाइना ने 6 अगस्ट 2024 को अपने लोंग मार्स 6 से रोकेट से आपने G60 सेटलाइट का पहला बैच जिसमें 18 सेटलाइट थे लोंच किया था इसे लोंच किया था संगाई स्पेस कॉम सेटलाइट टेकलोजी ग्रूप ने हाला कि फिलाल चाइना का प्लान है कि अभी एस कॉंस्टिलेशन में 1296 सेटलाइट होंगे लेकि ने बाद में बढ़ाकर 14,000 किया जाएगा अब ये 18 सेटलाइट छोड़े जाने थे लो आर्थ और्बिट में जहापर बहुत सारी कंट्रीज के ओलेडी सेटलाइट हैं अब ये जो चाइना का लोंग मार्च 6 से रोकेट था और इसकी जो अपरिस्टेज थी उसने सेटलाइट को उनके ओर्बिट में प्लेस तो कर दिया बाट उसके ज़स्ट बाद एस रोकेट की अपरिस्टेज एक्सप्लोड हो गई ये रोकेट एक्सप्लोड हुआ पांसो तीन माइल्स या आप कहें 810 किलोमीटर की अल्टिटूड पर फ्रोम दा अर्थ सर्फेस जब ये एक्सप्लोड हुआ तो डेफिनिटली बहुत सारे पीसेज में डिवाइड हो गया अब वो पीसेज घुम रहे हैं स्पेस में सेटलाइट के आसपास और स्पेस में ओलेडी जितने भी सेटलाइट हैं 497 माइल्स या 800 किलोमीटर की अल्टिटूड से कम पर उन सभी के लिए खत्रा पैदा हो गया है एक रेफरेंस के लिए अगर बात करें इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन की तो वो आर्थ सर्फेस से सिफ 254 माइल्स या आपके 408 किलोमीटर उपर है स्लिंग सोट होरस सेंसर सिस्टम वेज प्रोवाइट सेटलाइट टेकिंग इन लो आर्थ होर्बिट उसने एक ब्राइट और अनेक्सपेक्टेड ओबजेक्स की पूरी स्रीज नोटिस की और ये स्रीज उसी ओर्बिटल पाथ पर थी जहां पर चाइना की रोकेट बोड़ी थी और जहां पर इन सेटलाइट को डिपलोई किया गया था अब ये रोकेट कितने पीसेज में डिवाइड हुआ इसको लेकर भी आँकड़े लगातार बदल रहे हैं सबसे पहले सिलिंग शोट एरोस्पेस ग्लोबल सेंसर नेटवर्क ने कहा था कि इसके 50 पीसेज स्पेस में घूम रहे हैं फिर यूएस स्पेस कमान ने कहा कि इसके लगबग 300 पीसेज हैं और वो लगबग 300 पीसेज को ट्रेक कर रहा है अब ट्रेकिंग और्गनाजेशन लियो लैब्स के राडार डेटा के अकोडिंग चाइनिज रोकेट के एक्सप्लोड होने से लगबग 700 डेबरी फ्रेग्मेंट्स बने हैं और हो सकता ये 900 तक हो अब चाइनिज रोकेट के एक पीसेज कितना खत्रा पैदा करेंगे इसके बारे में एक्सपर्ट का कहना है कि जब तक हम इन पीसेज को ठीक से एनलाइज ना कर लें हम इसके खत्रे का अंदाज़ा नहीं लगा सकते ना ही अब इस बात का पता लगा है कि ये चाइनिज रोकेट खुद से एक्सप्लोड हुआ या ये स्पेस में किसी चीज के साथ कॉलाइड कर गया अब यहां पर एक बात और ध्यान रखने वाली है चाइना अपने इस कॉंस्टेलेशन के लिए जो सेटलाइट और्बिट में प्लेस कर रहा है वो प्लेस कर रहा है इन्टू और्बिट एराउंड दा अर्थ पोल यानि पोल के एराउंड जो और्बिट होता है उसमें ना कि एक्विटोरियल और्बिट में और इसलिए वो polar orbit में किसी object से नहीं टकराएंगे आगर वो टकराएंगे तो equatorial orbit में अब low earth orbit में कोई भी चीज अगर travel करती है तो वो travel करती है 17,500 miles per hour की speed के साथ और जब ये चाइना के satellite जो polar orbit में छोड़े गए है equatorial orbit में किस चीज़ से टकराएंगे तो ये होगा एक T-bone intersection case सोचे जब दो कारें 17,000 miles per hour की speed से crash कर रही है T-bone intersection अब दुनिया बर के satellite तो हैं ही low earth orbit में भारत के भी satellite है अगर आप यहाँ पर देखें तो भारत के कैई low earth observation satellite उसी एरिया में है जा चाइना के rocket explode हुआ है अपने small satellite launch vehicle के थूँ और इसको भी place किया जाएगा 475 km circular orbit में और ये वही रीजन है जहाँ पर चाइना का rocket explode हुआ है देखें चाइना है जो constellation launch कर रहा है satellites का ये launch कर रहा है एलन मस्क के star link को counter करने के लिए आज की date में चाहिए communication हो या military operations हार जगे satellite का बहुत ही जादा use है आपने युक्रेण वोर में देखा ही होगा एलन मस्क का जो star link constellation है वो एक key asset है for Ukrainian military यहाँ पर headline देखे युक्रेण रिलाइज ओन star link for its drone war उसे लगता है युएस के साथ वोर के time में एलन मस्क का star link युएस के लिएक advantage हो सकता है और चाहिना अपना खुद का constellation launch कर रहा है साथ ही चाहिना इसका एक और advantage ले सकता है ऐसे constellation के जरिये ऐसे remote areas में भी internet service provide की जा सकती है जहां internet से related infrastructure नहीं है और अगर चाहिना अपना खुद का constellation बना लेता है तो वह इसे other countries के लिए आपने belt and road initiative के अंडर use कर सकता है other countries को offer दे सकता है कि अगर आप belt and road initiative के अंडर आएंगे तो आपको free internet provide के जाएगा even in remote areas लेकिन फिलहाल चाहिना का एक constellation का पहला लोन छी दुनिया के लिए खत्रा बन गया है आप लोग इस पर क्या रहा है कमेंट जोर करिएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही नेक्स वीडियो में जजद मिलेंगे धन्यवाद